सर, हमारा विश्वास कीज़े, हमने लाठी चार्ज नहीं करवाया है हम ऐसा काम करी नहीं सकते हैं सर, हमको लग रहा नहीं, कोई साज़श है हमारे खिलाफ, कोई चाहता है कि हम इस केश से निकल जाए हम आपको बता रहे हैं, सर हम सब जानते हैं करिश्माशी लेकिन बात हमारे हाथ से निकल चुकी है क्योंकि डिपार्टमेंट को यह लगता है कि यह केस आपसे हैंडल नहीं हो पा रहा है और वखे भी इस केस के लिए नई नियुक्ति की जा चुकी है बहुत जल्दी इस केस का चार्ड लेने के लिए नई एसाई थाने में आ रही है जहिन अपस्ट ही आ श्चस्ड़ श्चस्टाध्ण प्रशाद्ट का वाउ मरrä ओा किा पाल कि एoloी आँर मैया के साथ हो मैया मैड़ मैडम मैडम प्लीज संभाली अपना आपको लेकिन समय ना बड़ा खराव या पई गलत स्टेपने उल्ट हम लोग पर परसता है मैडम एक बुरी खपर है जानते हैं हम नए ऐसा ही आ रही है के संभालने के लिए मैडम पॉ आचुकी और अंदर ही बेठी है एक उससे भी बहुत बुरी खबर है का आप खुद अंदर चल कि देखिये खाम उसीबत झाल अप्रुअम्टूदूर। लीडिने सब्सक्राइब साफ। अना में पेमेंट। पेमेंट? अरे हमसे पेमेंट मांग रहा हूं। पुलीस वाले से। लगता है आप आप उनको पहचानती नहीं। तब ही इत्ता दूस्सा हास कर बैठी अगर जान लेती कि हम किस फैमिली से है कहां तक की पहुंच है हमारी और इस डिपार्टमेंट में कितना वजन है तब शायद आपकी हिम्मत नहीं होती हमारी जेब में यूँ हट डालने की बही हम दो आपके भले के लिए बोल रहे हैं वरना हम तो मिस्री है पान में मिलाओगे तो शेहर और मुलेठी में मिलाओगे तो जेहर आखिर जंदा ने आपका मूँ काला कर ही दिया अब ये तो होना ही थाना आपकी हसीना वाइडम जो है नहीं आपकी यहां सिचुएशन को संभालने के लिए और वैसे ही इतना बड़ा थाना संभालना सब के बस की बात थोड़ी है और वो कहते है ना मुसीबते जब आती है ना तब भर भर के सब जगह से एक साथ आती है अब आपका टाइम पहले से एक खराब चल रहा था और उपर से हमारी एंट्पी हो गई आपके इस थाने में बाहर पब्लिक है जो आपको चैन से बैठने नहीं देंगी और यहां हम करिश्मा सिंग जी बताइए अब क्या किया जाएगा कैसे बचा पाएंगे आप खुद को हमसे चलिए आपकी किस्मत से पूछते है कि वो आपके बारे में क्या कहती है अरे हमको याद आया इस बार तो हम असली वाला सिक्का इस्तुमाल कर रहे है देखिए इस बार दोनों तरफ हेड नहीं है हेड और टेल दोनों है अगर हेड आया तो शायद कोई चमतकार बचा पाए आपको हमसे लेकिन अगर टेल आ गया तो अब तो कोई चमतकार ही बचा पाएगा आपको हमसे तो देखे अरे ये तो बड़ी समस्या हो गई करिश्मा सिंग जी टेल आ गया अब बताईए अब कौन बचा पाएगा आपको हमसे कितने शर्म की बात है कि आप लोगों के थाने के बाहर प्याज के बढ़े हुए दामों को लेकर धरने पर बैठे हुए प्रदर्शनकारियों के लिए आप लोगों ने कुछ किया कुछ भी नहीं किया उपर से एक नया पजीता कि सोते हुए प्रदर्शनकारियों पर रात में लाठी चार्ज एसाई मिश्री ये सर इस बारे में हमने आपको चानबिन करने के लिए कहा था पूरी जाज परताल किये है सर हमने पदा भी लगा लिया है कि ये सब किसका किया धरा है जोगी नाम है उस इंसान का सर फिलाल तो फरार है पर पुलीस से बचकर जाएगा कहां सर एक मिनिटा सर ये आपके लिए लाए है हम सोचा आप आ रहे हैं तो आपके लिए कुछ बना कर लेते चले इसलिए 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 अशाई मिश्री हम आपका इतना कद्र करते हैं अरे आपकी टाइमिंग बड़ी गजब की है थाइंक्यू सर विसे खुश्बू तो बहुत अच्छी आ रहे हैं अच्छा इसमें प्याज का तड़का तो लगाया होगा ने बटर में लगाई है तड़का नहीं नहीं भाई हमें तो घी का तड़का ही पसंद है वो भी लगा देंगी आई मीन उसी में बनाया होगा हाँ सर आप बैठे नहीं हम प्लेट लगा देते हैं वाव क्या बात है तो अशाई मिश्री और करिश्मा सिंग आप दोनों मिलकर इस केस को सॉल्ब करेंगे जी सर नहीं सर हम यह कह रहे थे कि आप हम कह रहे थे कि यह मामला बहुत तूल पकड़ता जा रहा है। जल से जल इस केस को दोनों जन मिलके solve करो, नहीं तो केस हाथ से निकल सकता है. भाई लाईए आप भी अपने टिफिन को, देखें आप क्या लाई हैं? हम नहीं लाएं कुछ टिफिन में सर. सर वो क्या है ना कि करिस्मा मडम को ना बनाना नहीं आता? क्या? नहीं, दरसल वो पुषबा जी कॉरेंटाइन में हैं, तो घर का काम, फिर यहां का काम दोनों मैनेज नहीं कर पा रहे हैं. देखा आपने, डिबार्टमेंट आपका कितना खयाल रखता है? आप पर काम का ज्यादा बोज ना पड़े, इसलिए यहां पे S.I. मिश्री को भेज दिया है. अरे भाई, आप दूनों मिल कर इस केस को सॉल्व कीजिए. पर पता लगाईए ना, कि यह प्याज के दाम इतने बढ़की हो रहे हैं. जी, सर. कमाल की चीज़ों आप, अपने काम के लिए सीधा पुलिष्था ने पोच गई? पुरिजेश बाबू, बदले के दो प्रकार होते हैं. एक, जो सीधा मार कर लिया जाता है. और दूसरा वो, जो हलका हलका थोड़ा थोड़ा धीमे धीमे करके मार कर लिया जाता है. जंगल की छोटी सी चौकी में, पर उसमें वो मज़ा नहीं है, अब देखें, दुश्मन को अपनी आखों के सामने तडपता हुआ देखने में जो मज़ा है, उसके बात ही कुछ और है, अरे इसलिए तो हमने प्रदर्शक कारियों पर इतना लाठी चार्ज करवाया, ताकि हालात थोड़े और बिगर जाए, और हमारा ट्रांस्मर असानी से हो जाए, पर ना पता नहीं हमें कब तक ही हुई स्टाइन बाई पर रहना परता हुआ, जो भी हो, आपका महिला थाना जॉइन करने से हमारा तो फाइदा ही हुआ ना, हाँ भई, फाइदा तो हुआ है, प चलिए, अब वो भी देख लेते हैं, देखे, अगर हैड आया, तो हम आपके, लेकिन अगर टेल आया, तो हम आपके है कौन, ठीक है अरे रे, ये तो बैड लग हो गया, टेल आ गया, रिजेश बाबू, हम आपके है कौन ये हुई ना बात, ब्रिजेश बाबू, अब आप बे फिकर हो किए, अपनी खुशियां मनाईए, अब चलते हैं संतो शर्मा, तुमको प्यास की कीमत पर रिसर्च करने को कहते हम, जी माडम रेडी है रिपोर्ट, संतो शर्मा, आईए, रिपोर्ट तो हमें भी देखनी है, क्या है मिलकर काम करना है तो फिर जानकारी भी सांजा होनी चाहिए है ना, वरना फिर हम अपना योगदान कैसे तो भी सांजा है तो फिर उनको नथे सकते हैं, वाल मैं डूनो को साथ में प्रेजनेशन हैं आप यहां ही है ने-ने-ने-ने-ने-न, कॉंस्ट संतों शर्मा, कष्ट तो आप उठाएंगी, सीनेर हैं आपके, इसलिए आप हमारे टेबल पर आएंगी और हमें प्रेजन्टेशन देंगी एक मिनट संतू सीनर जूनियर का बात है तो ऐसा ही मिस्री पांडे हम ऐसा चो करिशमा सिंग सीनियर हैं आपके तो आप आईए प्रेजन्टेशन लिए चल संतू अरे अरे करिशमा सिंग आप तो प अब क्या है DSP साब को डिरेक्ली रिपोर्ट जाता है ना तो उनको ये कहते हूँ अच्छा नहीं लगेगा कि आपका इंट्रेस्ट इस केस को सॉल्व करने से जाधा हमको जूनियर सीनियर का ज्यान देने में आईए संतूश अरे आईए देख क्या रहे है चलिए हमा टोप चलो हमार साथ वाह भई मानना पड़ेगा इंटेलिजन तो है अब पर क्या है ना करिश्मा सिंग जी अभी बात हो रही है संतूश शर्मा की तो संतूश भई तुम तैय कर लो तुम्हें किसकी बात माननी क्योंकि DSP साब की रिपोर्ट में हो सकता है कि शाहिद एक नम तु ठीके मेडम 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 मैडम मेडमीड़ाए ना एक पersonal लेबल परहिशेन है कि आप दोनों लोग के लिए संतूश इंटितेशन दे रहें आप दोनों लोग देख लिएे बारी बारी से बहुत बढ़िया चलो आओ संतू प्रेजंटेशन दो प्रेजंटेशन पहले पहल जिसको बह़र जाना है, जिसको बहुर जाना है, वो इंतिजार करें किई प्रेजेंटेशन हमारा टेबल पर हो रहा है माढम, मैं क्या कह रही हूं कि मैं यहाँ संटर में यह आप दोनों को प्रेजेंटेशन देदेती हूं, ठीक हें? चीते? बहुत बढ़ी आइडिया ही तो चीते पकड़ संती जी पकड़ना तो हम भी बहुत चाहते हैं लेकिन एसे ओन डिवटी सब के समने कई से हाथ पकड़ ले हमापका चीते लाप्टॉप लाप्टॉप पकड़ सॉरी तुम ना थोड़ा काम पर ध्यान दे लो चीते हैं तो अब समझे चीता प्याज है प्याज है? प्याज है पक्का प्याज है? प्याज है मैडम सा का जो कटाउट है वो समझे देश के किसान पुषपा जी का जो कटाउट है वो समझे मंडी जो किसान से प्यास खरीदता है मिस्री माडम को ले लीजिए यह है ट्रेडर यानि की होलसेलर जो मंडी से प्यास खरीदता है आप करिश्मा माडम आप है रीटेलर जो होलसेलर से प्यास खरीदता है और मान के चलिए कि मैं हूँ कस्टमर तो यह जो प्याज है यह 20 रुपे किलो के हिसाब से मार्केट में बिखता था जो आम आदमी के लिए अफोर्डेबल था, आदमी खरीदता था, आदमी खाता जाता यही 20 रुपे किलो का प्याज आज मार्केट में बिखरा है 100 रुपे किलो के हिसाब से जो बिल्कुल भी affordable नहीं है और आम आदमी की सोच से कोसो दूर है हाँ संतु यही case है अब point पर आओ कि प्यास महेंगे कैसे हो तो यह पूरी chain ऐसे चलती है कि जिसान है किसान मंडी को प्यास बेचता है 10 रुपे के लोगे हिसाब से मंडी होलसेलर को प्यास बेचती है 60 रुपे के लोगे हिसाब से और होलसेलर रीटेलर को प्यास बेचता है 80 रुपे के लोगे हिसाब से अब रीटेलर से दुकानों में दुकानों से कस्टमर तक प्यास पहुचता है 100 रुपे के लोगे हिसाब से तो मतलब किसान भेजता है दस रुपे के साब से लेकिन आम जनता तक आते यह दुगना चुगना हो जाता है इनका रेट मतलब जो नब्बे रुपई यह बीच का वो लोग खा जाते है जी माडम और यह पूरी चेन में सबसे बड़ी गढ़ करी है यह हमारी पुषपाजी यह यहाँ पे भी एही गढ़ बर कर रही है तेखिये प्रेजेंटेशन माडम वो मंडी है ना अभी आप पुषपाजी मंडी है अभी इसका मतलब यह हुआ ना मैडम meio-डम की सारा जो घो डैल मंडी में हो रहा है क्योंकि वहीं से 10 रूपय के पे आज 60 रूपय हम बेचा झाह रहा है जीता कुछ नहीं कह सकते ना, जब तक दोशी साबित नहीं होगा हम किसी को दोशी साबित नहीं कर सकते हैं, लेकिन इस दोशी को हम पकड़ के जरूर रहेंगे तो मैडम आपको सुरुवात ना सुनील से करना चाहिए थोड़ा दूप हम भी किये हैं पता चला है कि सुनील लाम का एक आदमी है वोई सब धन्दा में काफी एक्टिव है अजकर अगर वो पकड़ा जाया ना मैडम तो अच्छा लीड मिल सकते हैं हम लोगो यह सुनील का एड्रेस किया है मेंसेज करते है मेंडम अभी आपको वेरी गुचीता गुट जॉब माडम मैं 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 प्रेस मी गुट जॉब संतु तुमने बहुत अच्छा काम किया है हद से जाता है अब हम जाते हैं सुनील का कुणली निकालने तब तक तुम लोगे बिल्ला को समझाओ कि धरना से कुछ फाइदा नहीं होने वाला और सच्चाई सब के सामने बहुत जल्दी आने वाला है ठीक है? जी मानम जी मानम यह सुनील तो प्रेजेश का आदमी है और अगर यह पकड़ा गया तो प्रेजेश भी पकड़ा जाएगा बिल्लू जी बिल्लू जी बिल्ले आहां यह बिल्लू जी यह यह तमाशा छोड़ी है आप फ्लीज मैं कह रही हूँ ना मैडम गई है पता लगाने के लिए कि कौन जिम्विदार है किसके वरे से इकड़बड हो रही है क्यों यह रेट से इतने हाई हो गए फ्यास के मैडम गई है ना पता चल जाएगा कोई ना कोई solution निकल जाएगा आप यह सब क्या कर रहे हो छोड़ो यह धरना प्लू जी आप बिल्कुल सही पर मारे हैं मैंने कहा क्या पर माया इकबाल पीछे आओ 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 तो बिलू जी आप यह फरमा रहे हैं कि यह धरना बं नहीं होगा और आप बिल्कुल सही है हार में कैसे यकीन दिलाओ बिलू जी आपको रुको बे पकाण डियाना तो हटी पसले एक कर देंगे हुआ है भी में की नाची साफल कि यसके है तो है तो है कि यह सोस्स वा-चौण करता बदा मदम ब्रिजस के लिए मंधिगां चेयर में न है मेडम जब किसान बिचने के लिए आता है हम उसक् dafür करते मजबूरी में वह प्याज बेच कर चलिया ते अब फिर का होता है अगे बताओ सारा मल भी तो अगे पास मुदält IT कर ते न प्याच की कीमत करते प में पास में माल स्टॉक में नहीं रहता है मजबूर हो के मजबूर हो के क्या ब्रिजेश भाई जो दाम बोलते हैं उसी में खरीदना पड़ता है और गेचना पड़ता है ब्रिजेश भाई की कंपनी को सराई ट्रेडर्स को जाता है मैडम हम तो बोकस ट्रेडर्स है जैसा हो यह ऐसा ही करते है मैडम आप बरजेश के खिलाफ कोट में गवाई देगा हाँ मैडब दिन के गवाई करिश्मर्दिंग जी क्या हुआ आप आप ठीकता है ने डॉक्टर को बलाऊ तुम अरे अम ठीक है मैं चली पिलू जी अब हमारे लिए क्या क्या कर सकते हैं लविना जी हम आप के लिए अपनी जान दे सकते हैं बस वहीं चाहिए हैं अब विलू जी हमारे कहने का मतलब यह है कि देखे ना आज आज आपके इतने फैंस हैं आपके पॉपिलारिकी कितनी बढ़ गई हैं आपसे बेपना मोहबत करने लगे हैं जानते हैं क्यों? क्यों? हीरो सबको चाहिए पर कोई खुद हीरो नहीं बढ़ना चाहता और हीरो बनने के लिए कभी-कभी तो जान देनी पड़ती हैं और इसके लिए हिम्मत चाहिए जो इनने से किसी में नहीं है? मतलब प्यास के लिए मुझे जान देने पड़ेगी, मरना पड़ेगा? दिलों का बरावसा काइम रखने के लिए थोड़ा मुन ज्यूट तो बोड़ी सकते हैं कैसा ज्यूट? यही कि 24 गंटे में अगर प्यास की कीमत नहीं कर लें तो आप आत्मदा कर लेंगे, डूब कर अपने चान देनेंगे हम यह कहना चाहरे हैं कि आपको सिर्फ यह बात बूलना के लिए बूलनी है लोगों में प्रह्म पहलाना है कि अगर प्यास की कीमत पे कम ली नहीं आए, तो आप आत्मदा कर लेंगे और अगर प्यास की मत कम हो गई तो आपको अब को ऐसा कर लें मिज़र्वत ही ने है चंपत जैसा हम कह रहे हैं वैसा ही कीजे बिल्लु जी हमीशा के लिए अमर हो जाएंगे दोस्तो मैं बिल्लु चंपत आपका नेता आज मैं एलान करता हूं कि 24 घंटे के अंदर प्याज के दाम कम नहीं किये तो ये बिल्लु चंपत आपका नेता यही में सब के सामने आत्मा हत्या करेगा हमारा नेता कैसा हो लिलू छंपत जैसा हो खाल जाओ आये मैणम बैटे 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 मैनम बैटे मैंटे आरे मुंघ क्या देख रहा है वाई मैणम है थंडागरम लेक्या जा जल्दी जल्दी आए मैणम प्यास लेंगी प्यास तो आम आदमी के रीच में ही नहीं है न हमने तो सुनाए कि आप प्यास की मंडी पर कबजा करके बैठे हैं क्या मैडम, कोई ऐसी बेपर की उड़ा रहा है और आपने मान ली अरे, धन्दे में जलने वालों की कमी थोड़ी है कुछ भी बोलते हैं, मैं क्या बोलता हूँ, कोई सबूत है क्या आपके पास अगर होता ना, तो तुम यहां रूखी सुकी नहीं खा रहे होते हैं हमारे थाने में राजभोकानन ले रहे होते तुम और हम भी यहां शान्ती से बैठके वारतलाब नहीं कर रहे होते हमारे थाना की लॉक अप में ऐसा प्तियास की तरह तुम को छीरते कि तुमारे मुझसे कोई बात निकलती तरोगाजी देखे तो बहुत तुम सा ना देखा देखे मैडम शुकर मनाओ तुमारा आदमी हमारे हाथ से निकल जाने तो तुम ना बहुत बड़ावाला मुसीबत में आ जाते हैं धराने का अदत नहीं है सवाल पूछ चुके हैं जवाब का इंतजार कर रहे हैं माडम हम कम नुकसान थोड़ी उठाते हैं दस रुपे प्रती किलों से प्याज लेते हैं अब सारा का सारा प्याज एक बार में थोड़ी भिकेगा थोड़ा टाइम लगता है अब तक वो प्यास गोड़ा उनमें पड़े-पड़े सर जाता है लाकों का नुकसन होता है अब आप ही बताईए ये नुकसन किसके खाते में जाएगा अच्छा मतलब नुकसान तुम्हारा और भरपाई करे आम गरीब आदमी तुम्हारा शकल पर लिखा है कि तुम कितना जूट बोलते हो अभी के अभी ना हमको बताओ कि सारा प्याज कहां रखे हो अभी के अभी हमारे सामने लाके रखो अब आपको कोई नहीं बचा सकता